आपका नाम क्या है? दिनेश भाई। दिनेश भाई, और ये है नेपाल से। और देखो इंटरनेशनल स्टार।
अबे नेपाल में फेमस होने से कौन इंटरनेशनल स्टार बन जा रहा है? खैर गाइस, ये इंटरनेशनल स्टार कोई नहीं बल्कि हमारे प्यारे अज्जू भाई AKA total gaming है। और टोटल गेमिंग एशिया का सबसे बड़ा गेमिंग चैनल है और हमारे अज्जू भाई एशिया के सबसे बड़े गेमर है। और ये इतने बड़े गेमर है कि इनको अपने इंस्टाग्राम के बायो में asia ka no.1 gamer लिखकर बताना पड़ता है। लेकिन देखो यार, इस चीज से मैं भी एग्री करता हूं कि अज्जू भाई एशिया के नंबर 1 गेमर तो है, लेकिन लो एफर्ट कंटेंट बनाने में। अज्जू भाई यानी कि टोटल गेमिंग के चैनल पे टोटल 43 मिलियन सब्सक्राइबर्स। ये देख के मुझे इस बात का तो पता चल गया कि गवर्नमेंट ने इंडिया में सर्व शिक्षा अभियान तो लाया, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं हुआ, क्योंकि 43 मिलियन लोग तो फिर भी अनपढ़ ही रह गए ना। वैसे गवर्नमेंट से याद आया कि हमारे देश के जो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं, उन्होंने कुछ महीनों पहले इंडिया में गेमिंग कम्युनिटी को आगे बढ़ाने के लिए हमारे इंडिया के कुछ टॉप गेमर्स को बुलाया था, जिसमें मॉर्टल था, मिथपैट था, गेमर फ्लिप था, यहाँ तक कि मेकअप लगाने वाले और बॉडी शो ऑफ करने वाले यूट्यूबर पायल गेमिंग तक को बुलाया गया था। लेकिन अफसोस की बात है कि वहां पे हमारे एशिया के नंबर 1 गेमर अज्जू भाई को नहीं बुलाया गया।
क्या बात कर रहे हैं?
क्यों अज्जू भाई? बापू तुम्हें तो गुजराती छे ना, फिर क्या हो गया? लोकल होने का भी फायदा नहीं मिल रहा क्या? या फिर ऐसा तो नहीं है कि मोदी जी को भी पता चल गया कि अज्जू भाई के सारे सब्सक्राइबर्स तो 9 साल के बच्चे हैं, इलेक्शन में वोट तो देने से रहे तो बुलाने का क्या फायदा?
ये can do generation है।
और मुझे तो ये नहीं समझ में आ रहा है कि ये कौन सा एशिया का नंबर 1 गेमर है जिसने अपनी जिंदगी में गेम्स के नाम पे सिर्फ और सिर्फ फ्री फायर खेला है, और इतने सालों तक फ्री फायर खेलने के बाद या फिर एशिया का नंबर 1 गेमर बनने के बाद भी क्या फायदा जब लोग कमेंट सेक्शन में नूबी बोल दे रहे हो। तुम लोगों को पता ही होगा कि टोटल गेमिंग और मुन्ना भाई गेमिंग का एक फेक कंट्रोवर्सी चल रहा था। मतलब कि कुछ हफ्तों पहले टोटल गेमिंग ने मुन्ना भाई के स्ट्रीम पे जाकर के मुन्ना भाई को नूब बोल दिया था।
के बाद अगर आप एक बुइया नहीं कर पा रहे हो गेम में तो क्या फायदा फिर? इतना घटिया गेम होना भाई, अनइंस्टॉल मार दो गेम को।
आज भाई भी नूब बोल के चला गया है।
और ये बात मुन्ना भाई को बुरा लग जाती है और इसके बाद मुन्ना भाई अपने इंस्टाग्राम पे एक वीडियो डालते हैं जहां पे वो डायरेक्टली टोटल गेमिंग को 1v1 के लिए चैलेंज करते हैं।
कल अज्जू भाई मेरा लाइव पे आके मुझे नूब बोल के चला गया। जिन्होंने खुद पिछले 9 मंथ से फ्री फायर नहीं खेला है वो बंदा मुझे नूब बोल रहा है। अगर खुद इतना प्रो हो तो मेरा 1v1 का चैलेंज एक्सेप्ट करो। टाइम बताओ कब करना है, aukat ki baat. जो हारा वो फ्री फायर कभी नहीं खेलेगा।
अरे मुन्ना भाई, ये 1v1 challenge, औकात की बात, ये सब टॉपिक अभी भी रिलेवेंट है क्या? नहीं, मुझे तो लगा था कि लॉकडाउन खत्म होने के साथ साथ ये सारे कंटेंट भी खत्म हो गए थे। पर गाइस, इस फेक कंट्रोवर्सी के बाद फाइनली टोटल गेमिंग ने पिछले हफ्ते अपने यूट्यूब चैनल पे एक वीडियो डाली है aukat ki baat करके।
पिछले कुछ दिनों से हमारे फ्री फायर कम्युनिटी में मेरी और मुन्ना भाई गेमिंग की एक कंट्रोवर्सी चल रही है, जिसमें मुन्ना भाई की लाइव स्ट्रीमिंग पे जाके मैंने उन्हें बोल दिया था कि तुम नूब हो। मतलब ये चीज बहुत बड़ी बात है, तुम किसी की लाइव स्ट्रीमिंग पे जाके उसके मुंह पे तुम नूब बोल रहे हो।
अरे अज्जू भाई, तो मुझे भी ये बड़ी चीज करने का मौका दो ना। नहीं मतलब अगर किसी के स्ट्रीम पे जाके उसको नूब बोल देना बहुत बड़ी चीज है, तो फिर अज्जू भाई के सब्सक्राइबर्स तो अपनी जिंदगी में ये बड़ी चीजें कर चुके हैं।
अब देखो कहने वाली बात तो नहीं है, लेकिन जिस दिन मैंने मुन्ना भाई का रील देखा था ना, उसी दिन मुझे समझ में आ गया था कि ये कंट्रोवर्सी फेक है। और जब अज्जू भाई ने अपने चैनल पे ये वीडियो डाला और जब मुझे इस वीडियो के बारे में पता चला तो मैं उसी समय समझ गया था कि इस वर्सेस में कोई नहीं जीतने वाला, क्योंकि ये स्क्रिप्ट तो बहुत पुराना हो चुका है ना कि आप किसी को चैलेंज करो वर्सेस के लिए और फिर उस मैच को ड्रॉ पे छोड़ो और फिर रोना धोना कर दो कि नहीं हम दोनों ने अच्छा खेला, हम दोनों ही ले लंड है। तो बिल्कुल वही सेम स्क्रिप्ट यहाँ पे भी दोहराया गया है। मतलब कि इन लोगों ने बेस्ट ऑफ 3 कस्टम का चैलेंज रखा था, जिसमें से जो भी 2 कस्टम हार जाएगा वो फ्री फायर डिलीट कर देगा, और उसमें से पहला कस्टम अज्जू भाई जीत जाता है और दूसरा कस्टम मुन्ना भाई गेमिंग जीत जाता है और तीसरे कस्टम में हम सबका चूतिया कट जाता है।
जो भी हो, एंड में हम दोनों भाई है।
हाँ।
तेरे को भी पता है मेरे को भी फ्री फायर खेलना है, तेरे को भी खेलना है, क्या कहता है?
अबे asia ka no.1 gamer अब फट क्यों रहा है तेरा? नहीं चैलेंज एक्सेप्ट करने से पहले सोचना था ना कि खेलना है या नहीं खेलना है। ये क्या तरीका है कि 2 कस्टम खेल लिया और तीसरे कस्टम में फटने लग गई। अबे जब इतना ही फट्टू है तो चैलेंज एक्सेप्ट ही क्यों करता है?
मैं भी रेडी, मैं लगा रहा हूँ फिर गेम लगा, तीसरा गेम फाइनल गेम भाई देख जाएगा, दोनों में से एक जाएगा।
हाँ लगा रहो, लगाओ। हाँ फाइनल गेम लगा। हाँ जाएगा, लगा
देख भाई मैं तो तेरा सोच रहा, लगा रहा हूँ, चल लगा रहा हूँ, देख देख ले तू ना।
लगा लगा लगा।
देख मैं पहला राउंड बहुत क्रेजी हेडशॉट मारा हूँ। मैं बोलता हूँ कि देख तेरे को, तू भी गेम खेल मैं भी खेलता हूँ, छोड़ते हैं, खत्म करते हैं इसको, खत्म। चलो भाई मेरी साइड से इनफ है, मेरे को इतना नाटक नहीं करना, मैं तेरे को भाई मानता हूँ, तेरे को छोड़ रहा हूँ, जान दे करना भाई मेरे को ये सब। तो भाई ये एंड में मैंने बैक कर दिया भाई, मेरे को गेम खेलना ही नहीं है।
ठीक है।
अरे भाई जब गेम क्विट ही करना था तो 45 मिनट तक छिनरापंती क्यों कर रहा था? मतलब यार 45 मिनट तक बैठ के वीडियो भी देखो और बदले में क्या मिला, सिर्फ चूतिया का टैग। और पता नहीं यार ऐसी वीडियो देख के किन लोगों को ऑर्गेज्म मिलता है, मुझे तो समझ ही नहीं आता। मतलब एक बंदे को तो इतना ज्यादा ऑर्गेज्म मिल गया कि वो कमेंट सेक्शन में लिख रहा है कि now old days vibes coming from Ajju भाई। अरे भाई बात समझ, ओल्ड वाइब नहीं आ रहा, ये वीडियो का जो स्क्रिप्ट है ना यही ओल्ड है। ये सारे स्क्रिप्टिंग ना लॉकडाउन के टाइम पे ही चलते थे। मतलब भाई मैं तुम लोगों को बता रहा हूँ कि 2018-19 में जो टोटल गेमिंग था और जो अभी 2024 में टोटल गेमिंग है ना, इन 5-6 सालों में अगर अज्जू भाई के चैनल पे कुछ बदला है ना तो वो सिर्फ और सिर्फ उनके सब्सक्राइबर्स के नंबर है, क्योंकि कॉन्टेंट और स्क्रिप्टिंग तो वही पुराना ही चल रहा है।
मुझे पता है तुम लोग तीसरे गेम का भी वेट कर रहे होगे कि भाई कुछ होगा और एक बंदा रिटायर होगा, पर हम रिटायर होना नहीं चाहते, हम दोनों डेली फ्री फायर खेलना
तो बहन के लड्डुओं, अगर तुम दोनों को गेम खेलना ही था तो फिर 50 मिनट का वीडियो बना के छिंदरापंती करने का क्या जरूरत था?
चूतिया बनाया तुमको।
चाहते हैं भाई।
ऐसे एक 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 के ऊपर एक चढ़ के खेला।
अरे अरे मुन्ना भाई कंट्रोल करो यार, तुम कस्टम की बातें बताओ, तुम रात में होटल वाली बातें क्यों बता रहे हो?
भाई मैं सोचता हूँ कि हम दोनों मिलके ना अमित भाई और रोमियो को वर्सेस कर।
अरे भाई मतलब चूतिया बनाने की बात का एपिसोड 2 भी आने वाला है।
बंद करो हाथ जोड़ के मैं।
खैर गाइस मैं तो पहले ही एपिसोड में चूतिया बनके खुश हूँ। अगर तुमको आगे भी चूतिया बनना है तो तुम इनके एपिसोड 2, 3, 4, 5 जितने भी आएंगे उसको भी देख सकते हो। सो गाइस आज के वीडियो में बस इतना ही था। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर लो दोस्तों के साथ। एंड चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे जरूर कर लेना। एंड गाइस वीडियो जो था वो सिर्फ मस्ती मजाक के लिए था, इंटरटेनमेंट पर्पस के लिए था। तो I hope तुम लोग भी इन सारी चीजों को मस्ती मजाक के तरीके से ही लोगे। तो किसी को भी जाकर के हेट देने का कोई जरूरत नहीं है, मस्ती मजाक करो एंड चिल करो। एंड अगर कुछ करना ही है तो मुझे इंस्टाग्राम पे जाकर के फॉलो कर लो। एंड अगर तुम लोग भी इंडस गेम खेलते हो तो तुम लोग मेरा सेकंड चैनल भी जाकर के सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and love you all.
धुंधली धुंधली सी राहें हैं, राहों पे काले साए हैं, सब चेहरे इंसानों से पर हाथ बड़े शैतानों से, ना बढ़ने देंगे सांसों को जहर बना देंगे।